आज जो सत्ता में बैठी है वो एक तरह से फासिवादी सरकार है और जो वित्य पूंजी है यानि एकादिकारे घराने अंबानी अडाने जो परिवार है उनकी सरकार है उनकी नीतियों पे चल रही है उनको फाइदा पहुचाने के लिए तमाम नीतिया लागू कर रही है यह सब्सक्राइब कर लाटी है नियुक्ता इसी सब्जी के घर में घड़ में कुछ ना हो तो इक अलू डालके पानी दल जाता था ता वहादा बूल जाता था वो आलू साथ रूपय से नीचे नहीं है अलू एक ऐसी सबजी कि जलो कुछ ना हो सब्जी बना लेता था लेकिन आप मार्केट में जाओ सब्जियों के रेट देखो आटाचावल के रेट देखो वही तेल जो 100 रुपय तक मिलता था 200-200 लीटर तक पहुंच चुका है तो यह इतनी उनको गरीबों की जिनता है तमाम सरकारी कॉलेजों को बंद किया जा रहा ह मर्ज किया जा रहा, खतम किया जा रहा, हरियारा के अंदर मैं भरीदाबास से आई हूँ और हरियारा के अंदर इन्होंने पिछले 10 सालों में 600 स्कूल बंद कर दिये हैं सरकारी स्कूल, लेकिन प्रावेट स्कूलों में हम देगेगे सीट खा लिये, तो इनको गरीबों की चिंता है कि सरकारी स्कूल बन करके, सरकारी अस्वताल बन करके, बस्तियों को उजार कर गरीबों की चिंता कर रहा है, ऐसी सरकार है, अगर हम बड़ी संक्या में देखेंगे, चाहे कुंदीब सेंजर हो, चाहे कठुवा का मामला रहा हो, चाहे हात्रस का मामला रहा हो, चा आज भी जल रहा है कि इतनी मैलाओं का वा बलातकार कर दिया गया लेकिन यहां बनके जो अपने को राष्ट भत कहते हैं एक पर मणिपुर्चा की उस आग को जो उन्होंने लगाया था अरक्षण के नाम पर उसको साल्थ नहीं करा पाए तो असल में पूरी पार्टी है यह इनकी मानसिकता यह तरसाथ ही यह बद्ध योगी नूहले मानताओं वाले हैं यह पिछडी सोच वाले हैं यह हिटलर के विचारों वाले है जो हिटलर यह मानता था कि मैलाओं काम है पच्चे पैदा करना और आज हमें देख रहे हैं कि भारत में भी जो सरकार है वो यही च